नमस्कार साथियों, Bandana Academy में एक बार आपका फिर से स्वागत है। मैं वंदना मुदगल। तो जैसा कि मैंने आपसे बोला था कि आपको मैं एक वीडियो दूंगी जिसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि आप अपनी तैयारी को एक बेहतर तैयारी कैसे करें, और मतलब तैयारी तो आप कर ही रहे हैं, लेकिन अपनी तैयारी को बेहतर तैयारी में कैसे बदलें। और आपके पास ही अब ये लास्ट मात्र बीस दिन बचे हैं और इन बीस दिनों में आप अपनी एक बेहतर तैयारी कैसे करें, आपको किस तरीके से क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या आपको नहीं पढ़ना है, इस सब पर हम चर्चा करेंगे। तो आपके पास मात्र बीस दिन है और इन बीस दिन में भी आपके पास अपने सिलेबस के लिए मात्र पंद्रह ही दिन है, ठीक है। लास्ट के पाँच दिन तो आपके रिवीजन के लिए ही हो जाते हैं। आपको पूरा रिवीजन करना है। आपके पांच सब्जेक्ट होते हैं, सोशल यानी पेपर सेकंड में आपके चार सब्जेक्ट होते हैं, सोशल होती है आपके पास या फिर साइंस या मैथ होता है। तो इस तरीके से तो आपको मात्र पाँच दिन लास्ट के अपने रिवीजन के लिए चाहिए और आपके ये पंद्रह ही दिन है, लेकिन हम पूरे बीस दिन मान के चलते हैं और इस बीस दिन की हम तैयारी कैसे करें बेहतर, इस पर चर्चा करते हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें और वीडियो को शेयर भी कर दें अपने दोस्तों को। तो सबसे पहला पॉइंट है आपका, और ये एक मेन पॉइंट है कि आपको अपना सिलेबस चेक करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको अपना सिलेबस चेक करना है और ये बात मैंने आपको पहले कई बार बता दी है कि आपको अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है, ना सिलेबस से ज़्यादा पढ़ना है और ना ही सिलेबस से कम पढ़ना है, ठीक है। तो आपको अपना सिलेबस एक बार अवश्य चेक करना है। आपको ये देखना है कि आपका कोई इसमें से टॉपिक छूट तो नहीं गया है, ठीक है। जो भी टॉपिक आपका छूट गया है, यानी वो टॉपिक आपने बिल्कुल भी कवर नहीं किया है, तो आपको वो वाला अपना टॉपिक पूरा कंप्लीट करना है, ठीक है। दूसरा है आपको पेपर, चाहे आपका फर्स्ट हो या पेपर सेकंड हो, ठीक है। जैसे पेपर फर्स्ट के लिए आपको ईवीएस और पेपर सेकंड के लिए आपका एसएसटी, आपका एसएसटी है और एसएसटी के साथ ही साथ आपका साइंस है और मैथ है। तो इन सारे सब्जेक्टों के लिए आपको क्या पढ़ना है, इन सारे सब्जेक्टों के लिए आपको NCERT अवश्य पढ़नी है, ठीक है। NCERT आपको अवश्य पढ़नी है। NCERT की आपको कहीं से नोट्स नहीं पढ़ने हैं, आपको कहीं से वन लाइनर नहीं पढ़ने हैं, आपको सीधे सीधे NCERT की बुकें पढ़नी है। क्योंकि जो चीज़ हम बुक से पढ़ते हैं तो जो चीज़ बुक पढ़ने से हमारे दिमाग में जो छपती है वो हमारी मतलब कहीं से भी नोट्स पढ़ने से या फिर वन लाइनर पढ़ने से, मैराथन देखने से नहीं हमें याद होती है, नहीं छपती हैं। आपने देखा होगा कि अगर सिर्फ मैराथन से ही ये सारा काम चल जाए या फिर वन लाइनर पढ़ने से ही ये सारी चीज़ें हो जाएं, तो फिर जितने भी मतलब बड़े-बड़े सलाहकार होते हैं या जो भी टॉपर होते हैं, तो वो सब आपको NCERT पढ़ने की सलाह क्यों देते हैं? इसलिए ही देते हैं क्योंकि हमको NCERT पढ़ने से हमारा मतलब जो चीज़ क्लियर होती है वो चीज़ें हमारी कुछ और पढ़ने से क्लियर नहीं होती हैं। तो NCERT सॉल्यूशन पढ़ने के लिए आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और अगर आप चैनल पर पहले से हो तो प्लेलिस्ट में जाके आप सारी वीडियो देख सकते हो। तीसरा मेन पॉइंट है आपका इन लास्ट बीस दिनों में, वो है आपका प्रैक्टिस, ठीक है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस लगानी है और ये प्रैक्टिस आपको प्रीवियस ईयर्स पेपर की लगानी है, क्योंकि इससे आपको ये पता चलता है कि आपका जो पेपर का पैटर्न है, ठीक है, वो शुरुआत से लेके, जैसे ठीक है आप शुरुआत से लगाते हो, 2016 से लगाते हो, 18 से लगाते हो और अभी तक 23 तक के प्रैक्टिस सेट लगाओगे तो आपको ये भी पता चलेगा कि चेंजिंग किस तरह की हुई है। यानी आपके ये जो प्रैक्टिस है प्रीवियस ईयर्स के जो पेपर आते हैं उनमें चेंजिंग कितनी हुई है, ये चीज़ आपको पता चलती है, ठीक है। और इसके साथ साथ आ, मतलब आपका जो स्टैंडर्ड है आ, पेपरों का जो लेवल है आ, उसमें भी कितनी चेंजिंग आई है और किस तरीके से प्रश्न हमारे पूछे जाते हैं, क्या NCERT से सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं। वैसे तो ज़्यादातर NCERT से ही प्रश्न पूछे जाते हैं आपके CTET में, और तो आपको प्रैक्टिस अवश्य लगानी है। और आपको NCERT की क्लासें डेली मिल रही हैं और इसके साथ साथ ही मैंने अब आपकी एसएसटी की प्रैक्टिस करवाना भी शुरू कर दी है और इसके साथ साथ ही पेपर फर्स्ट की ईवीएस की आपको बहुत सारी प्रैक्टिस भी है, साथ ही साथ NCERT भी हमने पूरी कंप्लीट कर ली है। और मैं आपको पेपर फर्स्ट के लिए ईवीएस की आपके एग्ज़ाम तक मतलब आपको वन लाइनर में भी पूरी नोट से ये ईवीएस की मतलब पेपर फर्स्ट के लिए ईवीएस NCERT की आपको दे दूंगी, तो आप धैर्य रखें, आपको अवश्य मिल जाएगी। फिर है आपका, ठीक है, मेन पॉइंट क्या है, फिर है आपकी पेडागोजी, ठीक है, पेडागोजी की समझ आपको अवश्य आनी चाहिए। और मैंने आपको जितने भी प्रैक्टिस सेट लगवाए हैं, चाहे वो हिंदी का हो, ईवीएस का हो और आपका चाहे सीडीपी का हो, तो सारे प्रैक्टिस सेट मैंने पूर्ण पेडागोजी के साथ आपको लगवाए हैं और आपको प्रश्नों को छांटना भी सिखाया है। हिंदी के प्रश्नों को जो आपके, ठीक है, हिंदी सब्जेक्ट है आपका और हिंदी में आपके जो पैराग्राफ आते हैं उनमें से आपको प्रश्न किस तरीके से छांटने होते हैं ये मैंने आपको बताया है, आप उन्हें अवश्य देखें। लेकिन मैं इस पर अभी आपको ज़्यादा फोकस नहीं करूँगी कि आ, लेकिन आपको प्रश्नों को छांटना अवश्य आना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें किससे आएंगी आपकी, ये आपकी पेडागोजी से आएंगी और पेडागोजी आपकी मजबूत तब होगी जब आपको नेगेटिव, ठीक है, जब आपको नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट निकालना आता होगा। और नेगेटिव पॉइंट कौन-कौन से होते हैं आपके और पॉजिटिव आपके कौन-कौन से होते हैं, इस सब पर हमने चर्चा कर रखी है, इस सब पर मैंने वीडियो आपको दे दी है, तो आप उस वीडियो को भी प्लेलिस्ट में जाके अवश्य देखें। लेकिन साथ ही साथ मैं आपको थोड़ा सा और भी बता दूं कि जहाँ कहीं भी आपकी बात चर्चा की हो जाए, ठीक है, और जहाँ भी बात आपकी अन्वेषण की हो जाए, अन्वेषण का अर्थ होता है खोज, और ये सारे हमारे क्या होते हैं, ये हमारे पॉजिटिव पॉइंट हो, हो जाते हैं। आपका दंड है, ठीक है, और बच्चे को हतोत्साहित करना है, बहुत सारे हैं, लेकिन अब यहाँ हम अगर चर्चा करेंगे तो ये हमारी वीडियो मेन पॉइंट से हट जाएगी, ठीक है, तो इस सब पर हम चर्चा ज़्यादा नहीं करेंगे। अगर आपको ये चीज़ें चाहिए तो आप वीडियो को प्लेलिस्ट में जाके अवश्य देखें, चैनल पर जाके अवश्य देखें। और मैं दिल से चाहती हूँ कि आपका ये जो CTET है वो पहली बार में ही क्लियर हो जाए, तो इसलिए आपको दिल से पढ़ना है और आपको पढ़ाई भी, ठीक है, लगभग आपको पढ़ाई भी कम से कम चार घंटे तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है, चार घंटे की स्टडी आपको अवश्य करनी है। अगर इससे कम स्टडी अब आपको नहीं करनी है। और शाम को आप जल्द से फ्री होने की कोशिश किया करें, जो भी महिलाएं हैं, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है। लेकिन मेरे हिसाब से अब सर्दियों का मौसम है अपने यूपी में इधर, तो उत्तर भारत में बहुत से जो राज्य हैं, आपका यूपी है, एमपी है, तो इधर सर्दी का मौसम भी है, तो आप शाम को आठ से, ठीक है, आठ से दस, यानी दो घंटे आप शाम को पढ़िए। और दो घंटे के अलावा आप सुबह, ठीक है, आप सुबह भी चार से पढ़ सकते हो, तो आप सुबह चार से और आप छः बजे तक, ठीक है, तो दो घंटे ये और, और ये चार घंटे आपकी तैयारी में एक बेहतर तैयारी आपकी हो जाएगी। और अगर आप ये वाला टाइम नहीं दे सकते हो अपने लिए, ठीक है, तो जैसे कि आप ये चार की जगह आप सुबह पाँच से और छः एक घंटा ही दे सकते हो, इधर आप एक घंटा ले लीजिए, और एक घंटा या फिर दो घंटे आप दिन में भी अपने अवश्य टाइम दें। तो दिन के लिए आपका कौन सा टाइम बेस्ट होगा, तो दिन के लिए आप सुबह तो नहीं दे सकती है महिलाएं ज़्यादातर, और आप पुरुषों के पास भी बहुत ज़्यादा काम होता है, ठीक है, जो बच्चे लोग हैं जो बिल्कुल फ्री हैं तो, लेकिन CTET का एग्ज़ाम क्या है कि बीएड करने के बाद हम CTET का एग्ज़ाम देते हैं बीटीसी के बाद, तो तब तक हमारे पास रेस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, ज़्यादातर लड़कियों की शादी हो जाती है और लड़कों की भी हो जाती है, तो उन्हें अपनी लड़कों को जॉब भी करनी होती है और लड़कियों को घर भी संभालना होता है। जो लोग फ्री है वो तो अपने लिए टाइम मैनेजमेंट कहीं से कैसे भी कर ही सकते हैं, लेकिन जो लोग काम वाले हैं मैं उनके लिए बता रही हूँ।
कि जो पुरुष लोग हैं, ठीक है, तो वो ये वाला टाइम फॉलो कर सकते हैं, और जो महिला हैं तो ठीक है, शाम को अगर आप इस टाइम को फॉलो नहीं कर सकती हो तो सुबह आप पाँच से छः एक घंटा पढ़ सकती हो, और शाम को आप नौ से, ठीक है, ग्यारह इस वाले टाइम को फॉलो अवश्य करें। तो नौ बजे तक आपको अपना पूरा काम फ्री अवश्य करना है और ग्यारह बजे तक आप इस टाइम को अपने को फॉलो कर सकती हो और सुबह, और फिर दोपहर में भी आप यानी दो घंटे आपके ये हो गए और एक घंटा आपका हो गया, ये तीन घंटे हो गए, और फिर आप एक या दो घंटे आप दोपहर में भी अपने आप को अवश्य दें, ठीक है। और ये आप अपने हिसाब से निकाल लीजिए, आप एक से और तीन का टाइम निकाल सकते हो, ठीक है, आप दो से चार का टाइम ये रख सकते हो अपने लिए, जिस टाइम आप फ्री रहते हो। और आपको अब ये मात्र आपके पास बीस दिन बचे हैं, तो इन बीस दिन में आपको फ्री अवश्य रहना है और अपने लिए टाइम निकालना है। आपको कोई भी आ, मतलब ये नहीं सोचना है कि इस बार नहीं हो पाएगा तो हम अगली साल देखेंगे, यानी फिर से देखेंगे, नहीं, आपको इस बार में ही अपना CTET हर हालत में क्लियर करना है, क्योंकि इलेक्शन का समय चल रहा है, ठीक है, 2024 में आपका इलेक्शन होना है, 2024 में आपका इलेक्शन आने वाला है, और इलेक्शन आने के साथ साथ ही आपका अभी यूपी टेट भी होगा, और यूपी टेट के साथ साथ आपका यूपी में सुपर टेट होने की पूरी पूरी संभावना है। और बिहार की आप भर्तियां देख ही रहे हो, बिहार की भर्ती के साथ साथ अभी केवीएस की पिछली साल भर्तियां आई थी, आपकी दिल्ली की भी भर्तियां आ रही हैं, यानी भर्तियां आपके पास आ, मतलब अब भर्तियों का सीजन आने वाला है, तो इसलिए आपको कोई भी रिस्क नहीं लेना है, आपको पहली बार में ही अपना ये करना है। और आपको अपने सभी सब्जेक्टों की, ठीक है, जितने भी आपके पास सब्जेक्ट हैं, ठीक है, तो सभी सब्जेक्टों की आपको प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा से ज़्यादा करनी है, चाहे आपकी हिंदी हो, ठीक है, सीडीपी हो, आपकी ईवीएस हो, और सेकंड पेपर के लिए आपकी एसएससी एसएसटी हो, ठीक है, साइंस हो, मैथ हो, यानी आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको अपने सारे सब्जेक्टों की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी है। और जितना भी आपने अभी तक पढ़ा है, एक बात मैं ये भी बता दूं कि आपको अब ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है कि आपको मतलब मोर स्टडी नहीं करनी है, ठीक है, कि अभी हम और ज़्यादा कर लें, ये कर लें, लेकिन आपने अभी तक जितना भी पढ़ा है उसको अच्छे से आ, मतलब उसका अच्छे से रिवीजन अवश्य कर लें, ठीक है। जितना आप ज़्यादा रिवीजन करोगे उतनी आपकी तैयारी अच्छी होगी। यानी एक ही चीज़ को हम जब बार बार पढ़ते हैं तो वो हमें मतलब हमारी एकदम से पक्की हो जाती है। आपको रिवीजन और प्रैक्टिस आपको इस तरीके से लगाने हैं, आप बुकों से लगा सकते हो। और मैं डेली अब आपको प्रैक्टिस भी दिया करूँगी, आ, सारे प्रैक्टिस मिलेंगे आपको, आ, हिंदी के भी मिलेंगे, यानी सभी सब्जेक्टों पर आपको मिलेंगे। एसएसटी पर मैंने कल से फिर से शुरू कर दिया है NCERT के साथ साथ।
तो आप प्रैक्टिस इस तरीके से लगानी है कि आपके उसमें आपको टोटल देखना है कि आपके नंबर किस सब्जेक्ट में कितने आ रहे हैं, ठीक है, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, आपको अपना वीक सब्जेक्ट देखना है और जो भी आपका वीक सब्जेक्ट है उस पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, यानी उसमें आपकी वीकनेस क्या है, ठीक है। आपको सीडीपी में आपको सीडीपी में क्या क्या पढ़ना है, आपको यानी प्रत्येक सब्जेक्ट में ये चीज़ और देखनी है कि किस सब्जेक्ट से आपके मतलब टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे सीडीपी है तो सीडीपी में आपके एक तो तीन मनोवैज्ञानिक हैं, जीन पियाजे हैं आपके, तो जीन पियाजे से अवश्य प्रश्न पूछे जाते हैं आपके। और इसके साथ साथ आपके वाइगोत्स्की है, तो वाइगोत्स्की से भी आपके अवश्य प्रश्न पूछे जाते हैं। कोहलबर्ग है तो कोहलबर्ग से भी आपके अवश्य प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चाहे तो आप इनको अलग से टॉपिक से पढ़ लें, जो भी आपके पास नोट्स हों, बुक हो, या फिर आपने कहीं से भी कोचिंग ले रखी है जहाँ से भी है, और या फिर आप प्रैक्टिस सेट देखिए सीडीपी के, और इनके जितने भी प्रश्न हैं तो उनको आप सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। और इनकी ये जो संज्ञानात्मक अवस्थाएं इन्होंने दी है उनके बारे में आपको थोड़ा जानकारी, यानी इनको आपको अवश्य पढ़ना है। इसके साथ साथ आपके सीडीपी में, ठीक है, आपके सीडीपी में आपकी जो अधिगम अक्षमताएं होती हैं तो वहाँ से प्रश्न आपके दो प्रश्न या तीन प्रश्न अवश्य बनते हैं, तो इस पर भी आपको अवश्य देख लेना है। जैसे आपकी डिस्ग्राफिया है, और इस पर मैंने आपको वीडियो दे दी है कि ये क्या होती है। डिस्ग्राफिया है आपकी, डिसलेक्सिया है, यहाँ से भी आपके प्रश्न अवश्य बनते हैं, यानी आपकी डिस्ग्राफिया है, डिसलेक्सिया है, डिमेंशिया है, बुलिमिया है, ये जितनी भी है यहाँ से। फिर है आपका बाल विकास, ठीक है, तो बाल विकास से भी आपके प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं, तो बाल विकास की अवस्थाएं पूछ ली जाती हैं आपकी। तो इस तरीके से आपको कौन कौन से टॉपिकों से आपके प्रश्न बनते हैं ये सारी चीज़ें आपको अवश्य पता होनी चाहिए। बात करते हैं ईवीएस के फर्स्ट पेपर की, तो ईवीएस में फर्स्ट पेपर में आपके पक्षी हैं, ठीक है, पशु है, और इनसे आपके प्रश्न बहुत ज़्यादा बनते हैं। सारी वीडियो मैंने प्रोवाइड कर दी है, यानी एनसीईआरटी, एनसीईआरटी आपको एक बार अवश्य रिवीजन इसका अवश्य करना है, चाहे आप कहीं से भी करें, चाहे हमारे चैनल से कर लें, कहीं से भी कर लें, लेकिन आपको एनसीईआरटी चाहे पेपर फर्स्ट के लिए हो चाहे पेपर सेकंड के लिए हो, दोनों के लिए अवश्य आपको रिवीजन करना है। बात हिंदी की करते हैं तो हिंदी में जितने भी मैंने प्रैक्टिस सेट आपको लगवाए हैं, तो मैंने आपको हमेशा बताया है कि आपको ग्रामर नहीं पढ़नी है। ग्रामर ना तो आपको खुद पढ़नी है, यानी व्याकरण, ठीक है, हिंदी में इसको बोलते हैं व्याकरण। तो ग्रामर आपको खुद भी नहीं पढ़नी है और बच्चों को भी बिल्कुल भी नहीं पढ़ानी है। तो इस तरीके से आपको सिर्फ प्रैक्टिस लगानी है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस लगाइए और अपना रिवीजन करिएगा और रिवीजन के साथ साथ NCERT पढ़िएगा। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो अपने दोस्तों को अवश्य शेयर कर दें, लाइक कमेंट अवश्य कर दें कि मैं आपको और क्या मतलब बता सकती हूँ, आपकी किस तरीके से आपकी हेल्प कर सकती हूँ।
तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।